नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। Delhi में पार्टी हाईकमान से मिलने के बाद हिमाचल लौटे लोक निर्माण और शहरी विकास मंत्री vikramaditya singh ने कहा कि स्ट्रीट वेंडर्स को लेकर दिए बयान को राजनीतिक और सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश की गई है। उनका बयान गलत ढंग से पेश किया गया। विक्रमादित्य ने कहा कि street vendor protection of livelihood and regulation of street vending act 2014 में रजिस्ट्रेशन या रजिस्टर्ड का प्रावधान है। सोमवार को शिमला में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी का समर्पित कार्यकर्ता मैं हूं। पार्टी के निर्देश को आगे लेकर जाना, पार्टी के निर्देश विचारधारा को प्रदेश में लागू करना और पार्टी के मूल सिद्धांतों के साथ आगे बढ़ना हमारी जिम्मेदारी है। स्ट्रीट वेंडर्स को लेकर सर्वदलीय कमेटी बनाई गई है। इसमें देखा जाएगा कि सभी तहबाजारियों के लिए एक जैसे नियम होंगे। तीन अक्टूबर को कमेटी की बैठक उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान की अध्यक्षता में होने वाली है। किसी भी राज्य, किसी भी धर्म, जाति का व्यक्ति रोजगार के लिए हिमाचल में आ सकता है। प्रदेश के आंतरिक सुरक्षा मामले को भी दोहराया जाएगा। हाईकमान को वस्तुस्थिति और एक्ट के प्रावधान से अवगत कराया गया है। हाईकमान पंजीकरण को लेकर नाराज नहीं है। विक्रमादित्य ने हाईकमान की ओर से उन्हें Delhi तलब करने की बात को गलत बताया और कहा कि उनका Delhi जाने का पहले से कार्यक्रम तय था। उनकी रेलवे बोर्ड के साथ एक मीटिंग तय थी। शिमला विधानसभा के पास फ्लाईओवर के लिए रेलवे बोर्ड की एनओसी लेनी थी, इसीलिए वो Delhi गए थे। सीपीएस संजय अवस्थी की नसीहत से जुड़े सवाल के जवाब में vikramaditya singh ने कहा कि उनकी जवाबदेही केवल हाईकमान, मुख्यमंत्री और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष को है। इसके अलावा किसी भी संवैधानिक या गैर संवैधानिक संस्था को उनकी जवाबदेही नहीं है। दरअसल अवस्थी ने किसी मंत्री का नाम लिए बगैर कहा था कि जिम्मेदारी बड़ी मिली है तो सोच भी बड़ी रखनी चाहिए। उन्होंने कहा कि सत्तर लाख आबादी की आवाज उठाना उनकी जिम्मेदारी है। इस जिम्मेदारी से वो पीछे नहीं हटेंगे। जब भी हिमाचल के हितों की बात आएगी वो आवाज उठाते रहेंगे। उन्होंने नगर निगम की ओर से रिज मैदान पर वीरभद्र सिंह की प्रतिमा लगाने को लेकर स्थान चयनित किए जाने के फैसले का भी स्वागत किया है। अभी के लिए इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें अमर उजाला।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।